इरान के राश्पती इबराहिम राइसी की हेलिकॉप्टर क्रैश में हुई मौत से इरान समेत उसके समर्थक सक्टे में है। इसे वक्त पर राश्पती राइसी का यूँ असमेन धन जाहिर तोर पर इरान के लिए एक धक्के से कम नहीं है। राश्पती पद पर आसीन हुए राइसी ने बेहद ही कम समय में इरान को मिडलीस्ट की एहम धुरी बना दिया था। जिनकी मौत की गूंच अब पूरे मिडलीस्ट में साफ तोर से सुनाई दे सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि एरान ने लिबनान, सीरिया, एराक, यमन और फिलिस्टीनी इलाकों में अपने प्रॉक्सीज की मजबूत सेना खड़ी कर रखी हैं। जो एरान के एक इशारे पर इसराइल अमेरिका समेत पश्च्चमी देशों पर कहर बरपा सकते हैं। मालूम हो कि इसराइल हमास युद्ध के बाद से एरान मिडलीस्ट की सबसे बड़ी ताकत बन कर उभरा है। जहां उसने सौदी अरब जैसे देशों को पचारते हुए मिडलीस्ट में अपना वर्चस्व कायम किया है। बीते अप्रेल महिने में ही पहली बार इरान ने अपने कट तरदुश्मन इसराइल पर साड़े तीन सो से ज्यादा हवाई हमले दाग कर अपना बदला चुपता किया था। जिसके बाद से मिडलीस्ट में तनाव चरम पर पहुँच गया था और दुनिया भर के देश एक और युद्ध की आशंग का लगा बैठे थे। इरान के रूस को ड्रोन और मिसाइलों की सप्लाई को लेकर अमेरिका ने इरान पर प्रतिबंदों की जड़ी लगा रखी है। बावजूद इसके इरान ने अपने हथियारों के जखीरे में एक से बढ़कर एक हथियार इखटा करने में कोई कमी नहीं की। माना जाता है कि इबराहिम राइसी के कारेकाल में कई मौको पर दिखा गया कि इरान ने अमेरिका से पंगा लिया। और इरान का मिडलीस्ट में बढ़ता कद देख अमेरिका समेत इसराइल दोनों ही उसे किसी ना किसी तरह के प्रतिबंदों के जाल में फसा कर रोकने की कोशिश करते रहते हैं इरान मामलों के जानकारों की माने तो रईसी की अचानक मौत का इरान के शाशन पर कोई खास असर नहीं होगा इसका जो कुछ भी असर होगा वो खास तोर से घरेल उस्तर पर ही होगा एक्सपर्ट की माने तो राइसी की मौतसे ना तो एरान की इसराईल के साथ दुश्मनी बदलने वाली है ना ही हमास हिज़ूला और हूतियों के जर्ये चलाये जाने वाले प्रोक्सी वार ठंने वाला है दावा किया जा रहा है कि एरान की सारी आकरामक नीतियां पहले की तरह ही काम करेंगी माना तो ये भी जा रहा है कि रैसी की मौत से एरान मिडलीस्ट में और खतरनाक रुख अख्तियार कर सकता है जिससे इसराइल और अमेरिका जैसे देशों की मुश्किले बढ़ सकती है हाला कि अब तक ये साफ नहीं हुआ है कि रैसी की मौत महस एक हादसा थी या फिर साजिश अगर इसमें जरासी भी साजिश की बू आती है तो इरान बिलकुल भी शान्त नहीं रहने वाला है खास्तोर से इरान के सुप्रीम लीडर जो रैसी को बेहद खास मानते थे जो उन्हें भविशे का सुप्रीम लीडर का दर्जा देने जा रहे थे ऐसे में रैसी की मौत इरान के लिए बड़े जटके से कम नहीं है